हेलो प्यारे बच्चों, आज करते हैं meri dilli किताब का पार्ट नंबर पंद्रह। पार्ट का नाम है india gate par picnic। तो चलिए आज हम चलते हैं india gate par picnic मनाने। आज कक्षा तीन के बच्चे पिकनिक मनाने जा रहे थे। कितना मज़ा था, ना बस्ता ना किताबें, बस खाने का डिब्बा और पानी की बोतल लेकर स्कूल जाना था। सभी बच्चे बिल्कुल सही समय पर स्कूल के मैदान में इकट्ठे हो गए। बच्चों, आज कक्षा तीन के बच्चे पिकनिक मनाने जा रहे हैं और चलिए देखते हैं कहाँ जाएंगे ये। रजिया ने पूछा, हम कहाँ घूमने जाएंगे? परमिंदर ने बताया, इंडिया गेट। क्या तुमने सुना नहीं था जब मैडम बता रही थीं? रजिया ने कहा, असल में मैं अपना गणित का काम पूरा कर रही थी। तो इसका मतलब है कि आज ये सारे बच्चे इंडिया गेट जाएंगे पिकनिक मनाने। कुछ देर बाद अध्यापिका आई और बच्चों को बस में बैठने के लिए बोली। बच्चे बस में चढ़ गए। गाना गाते और खुशी मनाते हुए बच्चों को लेकर बस इंडिया गेट पर पहुंच गई। सारे बच्चे हरे भरे विशाल मैदान में फैल गए। विशाल का मतलब होता है बड़ा। बच्चे अब इंडिया गेट पहुंच चुके हैं। देखते हैं बच्चे क्या करते हैं। ईशान ने चारों ओर देखा, बोला, अरे यहाँ इंडिया गेट कहाँ है? मुझे तो यहाँ कोई गेट दिखाई नहीं दे रहा। परमिंदर ने कहा, फव्वारे के पास यह इतना बड़ा गेट दिखाई नहीं दे रहा। ओह, यह है इंडिया गेट। मैंने सोचा था कि यहाँ एक असली गेट होगा जैसे मेरे घर में है, खुलने बंद होने वाला। यह सुनकर सारे बच्चे हंसने लगे। चलते चलते वे इंडिया गेट के सामने खड़े हो गए। गोपी ने गंभीर होकर कहा, हमें इसे छब्बीस जनवरी गेट कहना चाहिए। अब देखते हैं गोपी ने ऐसा क्यों कहा। फिर एक बच्चा पूछता है, वह क्यों? क्योंकि छब्बीस जनवरी की परेड जब हम टेलीविज़न पर देखते हैं तब यह गेट दिखाई देता है। बिल्कुल सही गोपी, लेकिन क्या तुम जानते हो कि इंडिया गेट को किसने और क्यों बनवाया था? यह प्रश्न अध्यापिका ने पूछ लिया। अध्यापिका जी ने पूछा। गोपी सोचने लगा। अध्यापिका जी ने बताया, इसको अंग्रेज़ों ने भारत के उन सैनिकों की याद में बनवाया था जो प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हो गए थे। इंडिया गेट के नीचे देख रहे हो उस मशाल को, यह अमर जवान ज्योति है। यह चौबीस घंटे यानी हर समय जलती रहती है। थोड़ा ध्यान से देखोगे तो तुम्हें इंडिया गेट की दीवारों पर शहीद सैनिकों के लिखे हुए नाम भी नज़र आ जाएंगे।
बच्चे देर तक इंडिया गेट को देखते रहे। कुछ बच्चे इंडिया गेट के पास बिकने वाले गुब्बारों और साबुन के बुलबुले उड़ाने वालों को देख रहे थे। अब दोपहर हो गई थी। सभी को भूख भी लगने लगी थी। सारे बच्चे हरी घास पर बैठ गए और मिलजुल कर भोजन करने लगे। अध्यापिका जी ने भोजन के बाद सब बच्चों को आइसक्रीम खाने को दी। बच्चों, पाठ तो हमने पढ़ लिया है, अब हम इस पाठ के प्रश्नोत्तर करते हैं। प्रश्न नंबर एक, इंडिया गेट का चित्र बनाओ। इंडिया गेट का चित्र बनाना है। बच्चों, ये देखिए, हमने इंडिया गेट का चित्र बना दिया है। आप भी इस चित्र को देख करके इसे अपनी कॉपी में बना सकते हैं। प्रश्न नंबर दो देखिए, नीचे दी गई जाली में से दिल्ली के पांच भवनों का नाम खोजो। देखिए, हमने इस जाली में से पांच भवनों का नाम खोज लिया है। एक है इंडिया गेट, दूसरा कुतुब मीनार, तीसरा जंतर मंतर, कैनॉट प्लेस और लाल किला। अब इनको हम लिख भी लेते हैं। पहला इंडिया गेट, दूसरा कुतुब मीनार, तीसरा जंतर मंतर, चौथा लाल किला और पांचवा कैनॉट प्लेस।